इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी एस्टीपाद 10 टैबलेट टाइब दो डाइबेटीज मेलिटस के इलाज के लिए अकेले या अन्य दवाओं के साथ कॉम्बिनेशन में इस्तिमाल किया जाता है यह मधुमें हमें देखे जाने वाले उच्छरक्ट शरकरा के स्तर को नियंतरित करने में मदद करता है यह मधुमें की गंभीर जटलताओं की संभावना को कम करता है और हृदे रोग को रोकने में भी मदद करता है स्टीपा 10 टेबलेट दिन में किसी भी समय भोजन के साथ या खाने के बिना लिया जा सकता है लेकिन आपको इसे रोजाना एक ही समय पर लेने का प्रयास करना चाहिए खुराक आपके डॉक्टर द्वारा तै की जाएगी अपने डॉक्टर से पूछे बिना इसे लेना बंद न करें यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके रक्ट शरकरा का स्तर बढ़ सकता है और आपको गुर्दे की क्षती और अंधापन जैसी गंभीर जटिलताओं के जोखिम में डाल सकता है यह दवा केवल एक उपचार कारेक्रम का हिस्सा है जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार स्वस्ताहार, नियमित व्यायाम और वजन कम करना शामिल होना चाहिए सदपा 10 टैबलेट के सबसे आम साइड इफेक्ट्स में योनिका फंगल संक्रमन, नसो फिरिंजाइटिस यानि की गले और नाक के मार्ग की सूजन और मूत्र मार्ग में संक्रमन शामिल है इससे शरीर में बहुत अधिक पानी की कमी हो सकती है नेजली करन को रोकने के लिए खूब सारे तरल पदार्ट पीएं अच्छी स्वच्छता बनाए रखने से जननांक शेत्र में फंगल संक्रमन के विकास को रोकने में मदद मिल सकती है इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को सूचित करें कि क्या आपको किड्नी या लीव की कोई समस्या है या मूत्रपत का संक्रमन है या यदि आप पानी की गोलियां यानि की मूत्रवर्ध ले रही हैं गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए इसे लेते समय अत्यधिक शराब के सेवन से बचें क्यूंकि इस से कुछ दुश प्रभाव विकसित होने का खत्रा बढ़ सकता है इस दवा को लेते समय नियमित रूप से अपने रक्ट शरकरा के स्तर की निगरानी करें विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद